नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र Powerplay के इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम D P R यानी कि डेली प्रोग्रेस रिपोर्ट और उससे जुड़ी कुछ अहम बातें जानेंगे। वीडियो आगे बढ़े उससे पहले Powerplay के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस की जानकारी आपको मिलते रहे। इस वीडियो में हम तीन पॉइंट पे चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम जानेंगे D P R क्या होता है, फिर हम जानेंगे कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है और सबसे लास्ट में हम जानेंगे कि D P R कैसे बनाया जाता है। तो आइए इन सभी पॉइंट्स को हम डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले जानते हैं D P R क्या होता है। D P R के मदद से हम अपने कंस्ट्रक्शन साइट पे हो रहे सारे एक्टिविटीज़ को डेली बेसिस पे डॉक्यूमेंट करते हैं। इसके मदद से हम अपने प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस को आसानी से ट्रैक और मॉनिटर कर सकते हैं। प्रोजेक्ट के स्टार्टिंग स्टेज से लेके प्रोजेक्ट के कंप्लीशन तक जितने भी एक्टिविटीज़ हैं उसको हम डिटेल में D P R के मदद से एनालाइज और एसेस भी कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि D P R की क्या इंपॉर्टेंस है। मेनली पांच इंपॉर्टेंस है। पहला इंपॉर्टेंस है ट्रैकिंग। ट्रैकिंग का मतलब है कि हमारे प्रोजेक्ट में किसी भी ऑनगोइंग या कंप्लीटेड एक्टिविटीज़ को हम विथ डेटा ट्रैक कर सकते हैं और यह जान सकते हैं कि यह हमारे प्रोजेक्ट शेड्यूल के अनुसार टाइम पे है भी या नहीं। दूसरा इंपॉर्टेंस है विजिबिलिटी, मतलब हमारे प्रोजेक्ट से जुड़े सारे लोग जैसे कि क्लाइंट, कॉन्ट्रैक्टर या अदर स्टेक होल्डर्स को हम अपने प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस की जानकारी D P R के मदद से दे सकते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंस है रिस्क आइडेंटिफिकेशन। जैसा कि अभी तक हमने जाना कि D P R में हम डेली बेसिस पे सारी एक्टिविटीज़ को रिकॉर्ड करते हैं, तो उससे जुड़े रिस्क को भी हम आसानी से आइडेंटिफाई कर पाते हैं और टाइम रहते ही उसे अवॉइड करने के लिए हम प्रिकॉशनरी मेजर्स ले सकते हैं। चौथा इंपॉर्टेंस है कॉस्ट मैनेजमेंट। D P R के मदद से हम अपने प्रोजेक्ट में हो रहे सारे खर्चे को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं और इसके मदद से हम अपने प्रोजेक्ट के टोटल कॉस्ट को मैनेज और ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। पांचवा और अंतिम इंपॉर्टेंस है learning and experience. D P R में हम सारे रिकॉर्ड्स को डिटेल्स में डॉक्यूमेंट करते हैं, तो इसे हम सिमिलर प्रोजेक्ट के लिए एज ए रेफरेंस डॉक्यूमेंट भी यूज कर सकते हैं। अब हम जानते हैं D P R कैसे बनाया जाता है। उससे पहले हम यह जान लेते हैं D P R के क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं जिसे हम डेली बेसिस पे अपडेट करते हैं। सबसे पहला है वर्क स्टेटस अपडेट, यानी कि पिछले दिन कितना काम हुआ था और नेक्स्ट डे कितने काम की प्लानिंग है, इसका अपडेट देते हैं। दूसरा है मैन पावर अपडेट, जैसे कि साइट पे कितने मिस्त्री, लेबर, सरिया वाले काम पे लगे थे, इसकी भी जानकारी हम देते हैं। तीसरा है मटेरियल अपडेट, हमारे साइट पे किस काम में कितना मटेरियल यूज हुआ, इसकी भी जानकारी हम D P R में मटेरियल अपडेट की मदद से देते हैं। आजकल कुछ साइटों पे पिक्चर डॉक्यूमेंटेशन भी होती है, इसके मदद से हम अपने प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस को बेहतर तरीके से बता पाते हैं। अगर इन सभी प्रोजेक्ट वेरिएबल्स को हम टेबुलर फॉर्म में डॉक्यूमेंट कर दें तो इसे हम D P R कहेंगे। ट्रेडिशनली यह एम एस एक्सेल में बनाया जाता था, पर आज के इस डिजिटाइज समय में हम इसे वेब एप्लीकेशन या मोबाइल एप्लीकेशन के मदद से भी बना सकते हैं। पावर प्ले भी एक ऐसा ही एप्लीकेशन है जिसके मदद से आप अपने कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के D P R को आसानी से मिनटों में बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की, पावर प्ले के एप्लीकेशन को अब भी डाउनलोड करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। और अगर आपको यह पूरी जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दें और पावर प्ले के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।